हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं Digvijay Singh Choudhary आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब परिवार क्रिप्टो 200% EARNING चैनल पर। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में सबसे बड़े दो टॉपिक्स पर बात करने वाला हूं। तो बात कर लेते हैं पहले टॉपिक को लेकर। तो देखिए, बहुत सारे लोगों के मन में एक बहुत बड़ा डाउट है कि मैं अभी किसी भी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग ALT COIN में एंट्री लूँ या नहीं। बस इस बात का निर्णय नहीं ले पा रहे हैं कि क्या करें। तो फ्रेंड्स, ध्यान से मेरी बातें सुनना, मैं कुछ बातें बताने जा रहा हूँ, फिर आज के बाद आपका ये डाउट खत्म हो जाएगा। तो देखिए, सबसे पहली बात कर लेते हैं कि जितने भी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग टोकन्स हैं उनकी प्राइस कितना परसेंट नीचे आ चुकी है अब तक। तो जवाब मिलेगा, जो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग टोकन्स है उनकी प्राइस अभी तक लगभग सेवेंटी परसेंटेज तक नीचे आ चुकी है। तो इसका मतलब स्पष्ट हो गया है कि बहुत सारे ऐसे अल्ट कॉइन्स हैं जिनकी प्राइस आज उसी जगह आ गई है जिस जगह उनकी प्राइस आज से कुछ महीनों पहले थी। अब अगर मैं बात करूं जब बुल रन चल रहा था तब की, तो उस टाइम पर लगभग सभी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग टोकन्स की प्राइस बहुत ऊपर थी और साथ में ही धीरे-धीरे प्राइस ऊपर भी बढ़ रही थी। तो उस टाइम पर बहुत से लोगों को पश्चाताप हो रहा था कि काश मैं उस टाइम पर एंट्री ले लेता, और साथ में ही यह भी सोच रहे थे कि कैसे भी एक बार प्राइस नीचे आ जाए और मैं एंट्री ले लूँ। और देखिए, मैं इसका जीता जागता एग्जाम्पल भी देना चाहूँगा। आप सभी को पता है matic coin की प्राइस आज से कुछ महीनों पहले लगभग बत्तीस रुपये के आसपास चल रही थी, और फिर जब बिटकॉइन की प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ने लगी तब मात्र कुछ ही दिनों में matic टोकन की प्राइस बढ़ते बढ़ते दो सौ बीस रुपये तक पहुंची और ये आगे और बढ़ती, पर फिर जो मार्केट में क्रेज आया उससे इसकी प्राइस लगातार नीचे देखने को मिली और एक बार तो प्राइस फोर्टी नाइन रुपीज़ तक भी नीचे देखने को मिली थोड़े दिन पहले, और अभी भी matic टोकन की प्राइस नीचे ही है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि जिस तरह से अभी matic टोकन की प्राइस बहुत नीचे है, वैसे ही बहुत से ऐसे बेस्ट फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग टोकन्स हैं उनकी प्राइस नीचे है। और जैसा आपने सोचा था कि एक बार प्राइस नीचे आ जाए तो मैं एंट्री ले लूँगा, तो यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेना चाहते हो तो ले सकते हो, क्योंकि अभी टाइम है। अब यह मत सोचना कि यदि एंट्री लेने के बाद में बिटकॉइन नीचे आ गया तो, तो क्या होगा। तो देखिए मेरे भाइयों, यदि आप लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री ले रहे हैं तो फिर एंट्री लेने के बाद में कोई टेंशन मत लो, क्योंकि मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि बिटकॉइन इसी तरह से नीचे आता है और फिर नीचे आने के बाद वह सारे अपने पुराने रिकॉर्ड तोड़कर एक नया रिकॉर्ड बनाता है। भले ही थोड़ा टाइम लग जाए लेकिन यह अपना रिकॉर्ड बनाता है। और देखिए, अभी मार्केट में बिटकॉइन को लेकर बहुत बड़ी बड़ी गुड न्यूज़ आ रही है और बहुत बड़े बड़े लोगों की नज़र बिटकॉइन पर है। और यदि आने वाले कुछ ही दिनों में टेस्ला ने भी वापस से बिटकॉइन को पेमेंट के रूप में एक्सेप्ट कर लिया तो फिर बिटकॉइन नहीं रुकने वाला। तो जिसको लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेनी है वो अपनी इच्छा से ले सकता है। मैं किसी को एडवाइस नहीं दे रहा हूँ, ना ही बाउंड कर रहा हूँ।
बस मैं सिर्फ बिटकॉइन के बारे में बता रहा हूं कि बिटकॉइन बहुत जल्दी अपना एक नया ऑल टाइम हाई बनाएगा और यदि बिटकॉइन अपना नया ऑल टाइम हाई बनाएगा तो फिर फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग टोकन्स में बहुत बहुत बड़ी रैली देखने को मिलेगी। और जो लोग यह सोच रहे हैं कि अब यदि बिटकॉइन नीचे आएगा तो ही हम एंट्री लेंगे, तो देखिए यह क्रिप्टो मार्केट है, इसके बारे में कोई कुछ नहीं बता सकता है कि कब बिटकॉइन की प्राइस बहुत ऊपर चली जाए और कब बहुत नीचे आ जाए। हो सकता है अभी प्राइस जिस लेवल के पास चल रही है उसी लेवल से अब ऊपर ही देखने को मिले। हाँ, वो बात अलग है कि अभी वेल्स एक्टिव है इसलिए प्राइस इतनी ऊपर जा रही है, लेकिन यह भी तो हो सकता है कि अब बिटकॉइन की प्राइस रियल तरीके से ऊपर की ओर देखने को मिले। तो जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि प्रॉब्लम है तो शॉर्ट टर्म के लिए जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए है, क्योंकि अचानक से बिटकॉइन की प्राइस में हज़ार डॉलर, पाँच सौ डॉलर, पंद्रह सौ डॉलर का डंप देखने को, देखने को अभी के समय मिल रहा है। और एक बात यह भी हो सकती है कि बिटकॉइन की प्राइस अभी जिस लेवल के पास चल रही है उसी लेवल से बहुत नीचे देखने को मिले, लेकिन उस टाइम उन लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ओवरऑल बिटकॉइन की प्राइस ऊपर ही जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के मन में जो एंट्री को लेकर एक बड़ा डाउट था वो शायद क्लियर हो चुका होगा। और मैं कोई हवाबाजी करता नहीं हूँ कि बस अभी आप एंट्री ले लो और आने वाले 10 या 15 दिन में आप अमीर बन जाओगे, यह हो जाएगा वो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यदि आपको वास्तव में ही क्रिप्टो मार्केट से प्रॉफिट कमाना है तो आपको एक लॉन्ग टर्म के लिए वेट करना ही होगा और ज़्यादा शॉर्टकट अपनाओगे तो लॉस होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। तो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं दूसरे बड़े टॉपिक को लेकर। तो देखिए, अभी बिटकॉइन की प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और बहुत तेज़ी से कम भी हो रही है। तो अब क्या होगा, इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बिटकॉइन का टेक्निकल एनालिसिस। तो अब मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट लेवल बताने जा रहा हूँ, तो उनको अपने दिमाग में छाप लेना। देखिए फ्रेंड्स, एक बात और बता देता हूँ, अभी मार्केट में हो क्या रहा है। अभी बिटकॉइन की प्राइस बहुत बढ़ रही है और हम सब यही चाहते थे कि बिटकॉइन की प्राइस बढ़े ताकि हमारा लॉस रिकवर हो जाए, लेकिन दुर्भाग्य की बात यही है कि अभी बिटकॉइन की प्राइस के साथ साथ वॉल्यूम उतना नहीं बढ़ रहा है। बस अगर वॉल्यूम भी उसी रेशियो में बढ़ता जिस रेशियो में प्राइस, तो हम 100% श्योर हो जाते कि अब बुल रन स्टार्ट हो गया है। बट अभी भी बहुत सी ऐसी बातें हैं जिनको देखकर कह सकते हैं कि बुल रन स्टार्ट हो सकता है आने वाले कुछ ही दिनों में। तो देखिए, पहली बात मैं आपको बता दूं कि बिटकॉइन की प्राइस भले ही अभी वेल्स के कारण बढ़ रही हो, लेकिन जैसे ही बिटकॉइन बयालीस हज़ार दो सौ डॉलर के रेजिस्टेंस को तोड़कर उस पर स्टेबल होकर आगे बढ़ता है तो फिर मार्केट में बढ़ेगा फोमो, और उसी फोमो के चलते लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे बिटकॉइन में, और फिर रियल वॉल्यूम बढ़ने लगेगा और फिर मार्केट में वॉल्यूम के साथ साथ प्राइस और बढ़ने लगेगी। तो फिर उस स्थिति में बुल रन पक्का हो सकता है। तो डियर फ्रेंड्स, देखिए अगर बात करें रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल को, तो देखिए अभी जो बिटकॉइन की प्राइस चल रही है वो लगभग thirty nine thousand eight hundred eighty six dollar के आसपास चल रही है। आप देखिए, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूँ, उसको भी समझिएगा। देखिए, मैंने आपको कुछ दिन पहले आपको एक बात बताई थी, अगर आपने नोटिस की हो तो, तो जिन लोगों ने वो वीडियो देखा होगा उन सभी को पता होगा। मैंने बताया था, बताया था उस टाइम पर कि बिटकॉइन ने यहाँ पर कहीं अपना एक लो बनाया जब बिटकॉइन की प्राइस इस तरीके से नीचे आ रही थी। फिर बिटकॉइन ने दूसरा अपना लो बनाया यहाँ कहीं, फिर बिटकॉइन ने जो थर्ड लो बनाया वो कहीं यहाँ पर बनाया, ठीक है, इस तरीके से। और फिर बिटकॉइन ने जो फोर्थ लो बनाया वो इस तरीके से नीचे की ओर बनाया।
मैंने आपको यहाँ पर बता दिया था कि बिटकॉइन अपना सेकंड लो बना सकता है और मैंने यहाँ पर आपको बता दिया था कि बिटकॉइन अपना थर्ड लो बना सकता है और मैंने यहाँ पर भी आपको बताया था कि बिटकॉइन अपना फोर्थ लो बना सकता है और बिटकॉइन ने अपना फोर्थ लो भी बनाया और सेम उसी जगह बनाया जिस जगह मैंने आपको बताया। तो फ्रेंड्स, जब प्राइस नीचे आ रही थी तब बिटकॉइन ने जिस तरीके से लो बनाए थे, ठीक उसी तरीके से अब जब प्राइस ऊपर जा रही है तब बिटकॉइन अपने टॉप बना रहा है। तो सबसे पहले उन टॉप को लेकर बात कर लेते हैं। देखिए डियर फ्रेंड्स, मैं आपको जूम करके कुछ इंपॉर्टेंट टॉप लेवल्स बताना चाहूंगा कि बिटकॉइन किस तरीके से यहाँ पे टॉप बनाते जा रहा है। देखिएगा यहाँ पर आप तो देखिए डियर फ्रेंड्स, यहाँ से प्राइस बढ़ते बढ़ते इस लेवल तक पहुंची। यहाँ पर बिटकॉइन ने अपना एक टॉप बनाया और ये टॉप फर्स्ट था लगभग बत्तीस हज़ार डॉलर के आसपास। हुआ क्या, प्राइस इस सपोर्ट को पाकर धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुंची, यहाँ तक, और यहाँ पर इस लेवल के आसपास बिटकॉइन ने अपना सेकंड टॉप बनाया। देखिए सेकंड टॉप बनाया थर्टी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास। डियर फ्रेंड्स, इसको अपना सपोर्ट बनाकर ऊपर की ओर देखने को मिला। पहले इसको सपोर्ट बनाया, इस लेवल को सपोर्ट बनाया, फिर इस लेवल को सपोर्ट बनाया और फिर इस लेवल को अपना सपोर्ट बनाया। कौन सा लेवल? Top third. यहाँ टॉप थर्ड कौन से लेवल के आसपास है? सैंतीस हजार डॉलर के आसपास। तो देखिए यहाँ पर टॉप फर्स्ट बनाया, यहाँ पर टॉप सेकंड बनाया, यहाँ पर टॉप थर्ड बनाया। तो इस तरीके से अपन कह सकते हैं कि बिटकॉइन की प्राइस इस तरीके से ऊपर की ओर बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुंची। अब देखिए इस टॉप को बनाने के बाद में बिटकॉइन इस लेवल तक पहुंच गया है लगभग टॉप फोर के आसपास। और अभी जिस लेवल के आसपास प्राइस चल रही है वहां पर बिटकॉइन अपना एक टॉप बनाने की कोशिश कर रहा है। कौन सा टॉप? लगभग इस लेवल के आसपास आप देख सकते हैं top four thirty nine thousand six hundred dollar के आसपास अपना टॉप फोर बनाने की कोशिश कर रहा है। अब यदि बिटकॉइन यह टॉप बना लेता है तो बिटकॉइन की प्राइस आपको इस टॉप से भी थोड़ा ऊपर देखने को मिलेगी और फिर बिटकॉइन बनाएगा वहां पे अपना टॉप फाइव। अब वो टॉप फाइव कौन से लेवल के आसपास बना सकता है तो उसको लेकर पहले बात कर लेते हैं। देखिए यहां पर जो आप ये लेवल देख रहे हैं, मैं इसको थोड़ा नीचे की ओर लेकर आना चाहूंगा। देखिए आप यहां पर जो ये लेवल देख रहे हैं, वेरी वेरी बिग रेजिस्टेंस बयालीस हजार दो सौ डॉलर के आसपास। तो इसी लेवल के आसपास, इसी लेवल के आसपास बिटकॉइन अपना टॉप फाइव बना सकता है। यदि बिटकॉइन इस लेवल के आसपास अपना टॉप फाइव बना पाता है तो फिर अपन कह सकते हैं कि बिटकॉइन अब थोड़ा ऊपर देखने को मिल सकता है। देखिए डियर फ्रेंड्स, मैंने आपको दो तीन वीडियोस में बताया है, मैं आपको फिर बता रहा हूं कि ये जो लेवल आप देख रहे हैं, कौन सा लेवल, बयालीस हजार डॉलर के आसपास का जो लेवल है, ये बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। ठीक है, यदि मान लीजिए बिटकॉइन की प्राइस इस रेजिस्टेंस को बिना वॉल्यूम के भी ऊपर की साइड ब्रेकआउट कर देती है और यदि इसके ऊपर स्टेबल भी हो जाती है, जिस तरीके से बिटकॉइन की प्राइस स्टेबल हो रही है लगभग thirty nine thousand six hundred dollar के आसपास, तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी यदि बिटकॉइन स्टेबल होता है और उस स्टेबिलिटी को पाकर यदि बिटकॉइन धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ता है तो फिर वहां पे फोमो के चलते लोग बिटकॉइन बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट करेंगे और फिर बिटकॉइन का वॉल्यूम भी बढ़ेगा। तो फिर उस तरीके से अपन कह सकते हैं कि अब बुल रन स्टार्ट हो सकता है। तो डियर फ्रेंड्स, ये बात आपको समझ में आएगी। अब देखिए अभी यहाँ पर सबसे बड़ी यही बात देखने की है कि बिटकॉइन क्या इस चालीस हज़ार डॉलर के आसपास एक स्टेबिलिटी बना पाता है। यदि बिटकॉइन इस लेवल के आसपास चालीस हज़ार डॉलर डॉलर के आसपास यदि स्टेबिलिटी बना लेता है तो फिर यह एक बहुत बड़ी बात होगी कि बिटकॉइन की प्राइस इस लेवल को ब्रेकआउट करने के लिए कोशिश करेगी, लगभग बयालीस हज़ार दो सौ डॉलर के आसपास के लेवल को। My dear friends, ये बात समझ में आई होगी। देखिए यहाँ पर मैंने एक बात लिखी है, बिग बिग सपोर्ट, कौन सी लेवल? अड़तीस हज़ार डॉलर के आसपास। तो ये जो लेवल आप देख रहे हैं ये बिटकॉइन की प्राइस के लिए बहुत बड़े सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब क्योंकि बिटकॉइन की प्राइस अब इस लेवल से बहुत ऊपर है और यदि बिटकॉइन की प्राइस अब नीचे आती है तो यह लेवल बहुत मजबूती से बिटकॉइन की प्राइस को रोक के रखेगा। फिर उस लेवल के बाद में बिटकॉइन की प्राइस के लिए जो सबसे बड़ा सपोर्ट लेवल हो सकता है वो यहाँ पर हो सकता है, वेरी बिग सपोर्ट, लगभग छत्तीस हज़ार डॉलर के आसपास। तो डियर फ्रेंड्स, यह बात आपको समझ में आई होगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको बेसिकली जो बात बताई है वो यही है कि यदि इस लेवल को ऊपर की साइड ब्रेकआउट करता है, यदि इसके ऊपर स्टेबल होता है तो फिर बिटकॉइन की प्राइस आपको वो छियालीस हज़ार दो सौ डॉलर तक देखने को मिल सकती है, क्योंकि बयालीस हज़ार दो सौ डॉलर के बाद में कोई बड़ा रेजिस्टेंस बिटकॉइन की प्राइस को नहीं मिलने वाला है। फिर बिटकॉइन की प्राइस आपको आपको पचास हज़ार डॉलर तक देखने को मिल सकती है। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। तो देखिए डियर फ्रेंड्स, मैं आपको कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखाना चाहूँगा जिनको देखकर अपन कह सकते हैं कि हाँ, हो सकता है कि बुल रन स्टार्ट हो सकता है आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर। देखिए मैं आपको, आपको बिटकॉइन के वन डे के टाइम फ्रेम पर लेकर चलता हूँ और वहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। देखिएगा, देखिए इन सभी चीज़ों को मैं डिलीट कर देता हूँ और इसके बाद में आपको मैं जो चीज़ें बताना चाहूँगा उनको देखिएगा ध्यान से। देखिए यहाँ पर वन डे के टाइम फ्रेम पर जो ग्रीन कैंडल्स है उनकी संख्या देखिए, यहाँ पर आपको पता चलेगा कि इनकी जो संख्या है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। तो डियर फ्रेंड्स, यह एक बहुत बड़ा साइन है बुल रन के लिए, क्योंकि एक साथ आठ ग्रीन कैंडल्स अपने को वन डे के टाइम फ्रेम पे देखने को मिल रही है और ऐसा तभी होता है जब एक बुल रन की स्थिति बनती है। अब देखिए डियर फ्रेंड्स, मैं आपको यही स्थिति दो तीन जगह दिखाना चाहूंगा। देखिएगा देखिए डियर फ्रेंड्स, यहाँ इस प्रकार से एक बुल रन देखने को मिला और बिटकॉइन की प्राइस इस लेवल तक अपने को देखने को मिली, आप सभी को पता है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा और उस बात को देखिएगा, इस चीज को देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे कितनी ग्रीन कैंडल है एक साथ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात ग्रीन कैंडल है। तो सात ग्रीन कैंडल मिली है एक साथ देखने को वन डे के टाइम फ्रेम पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिटकॉइन की प्राइस में इस तरीके से यहाँ पर एक बहुत बड़ा पंप देखने को मिला। देखिए इसके साथ साथ मैं आपको और भी दिखाना चाहूंगा, वो भी देखिएगा। अब देखिए यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि कितनी ग्रीन कैंडल वन डे के टाइम फ्रेम पर बनी है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनी है। ठीक है, ठीक इसी प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, मैं आपको इतना ही कहना चाहता हूं कि जब एक साथ इतनी ग्रीन कैंडल्स वन डे के टाइम फ्रेम पर बन रही है तो वहां वहां पे एक छोटा संकेत बन जाता है कि कहीं ना कहीं अब अपन बुल रन की ओर बढ़ रहे हैं। देखिए मैंने आपको एक और इंपॉर्टेंट बात बताई थी, उस बात को भी आपको मैं दोबारा बता देता हूं। देखिए सेम वैसा ही हो रहा है जैसा मैंने आपको उस टाइम पर बताया था, और शायद मैंने इस चीज़ को यहाँ पर अभी भी यहाँ पर प्लॉट करके रखा हुआ है, मैंने इसको अभी भी डिलीट नहीं किया है। क्यों नहीं किया है? क्योंकि यह चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा अलग से दिख रही है। देखिए कि दो हज़ार अठारह और दो हज़ार के बीच की बात करूं मैं, इस पूरी प्रक्रिया को आप देखिए, प्राइस इस तरीके से ऊपर जाके, मैंने आपको पहले भी बताया था, इस तरीके से नीचे आगे यहाँ पर लो बना, इसके बाद प्राइस इस तरीके से बढ़ते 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 इस तरीके से ऊपर की ओर गई है। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं सेम ऐसा ही अभी 2021 के अंदर देखने को मिल रहा है। तो यदि ये जो आप यहां से यहां तक की चीज देख रहे हैं, यदि ऐसा अब 2021 के अंदर भी देखने को मिलता है तो फिर आपको एक बुल रन देखने को मिल सकता है आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर। तो डियर फ्रेंड्स, जो भी बातें हैं सारी बातों को ध्यान में रखिए। फंडामेंटल की बात करें तो उसको भी ध्यान में रखिए, टेक्निकल एनालिसिस को लेकर बात करें तो उसको भी ध्यान में रखिए। तो my dear friends, यही मत सोचिए कि प्राइस मान लीजिए इस लेवल के आसपास तो प्राइस इससे ऊपर ही जा रहा है तो ऊपर ही जाएगा, प्राइस इससे नीचे नहीं आ सकता है। सारी बातों को ध्यान में रखिए। अगर क्रिप्टो मार्केट में आपको रहना है और यहां से प्रॉफिट कमाना है तो सारी बातें आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं उनमें आप सबसे ज्यादा उन यूट्यूब चैनल्स की वीडियो देखिए जहां पर टेक्निकल एनालिसिस को बहुत ज्यादा ज्यादा कवर किया जाता है, क्योंकि डियर फ्रेंड्स टेक्निकल एनालिसिस बहुत ज्यादा जरूरी है बिटकॉइन का इस टाइम पर। डियर फ्रेंड्स, मैंने आपको सारी बातें बता दी है। अब यदि आपको जरा सा भी लगा हो कि वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव है तो प्लीज आप सभी से दिल से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी तक शेयर जरूर करना, ताकि जो लोग एंट्री लेना चाहते हैं उनका डाउट क्लियर हो सके। डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो का कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी है। अब मैं मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।